दोस्तों, ब्लॉगर के ब्लॉगिंग कोर्स के फिफ्थ पार्ट में आपका स्वागत है। अब ये जो पार्ट है बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने blogger blog के लिए custom domain कैसे खरीद सकते हो और कैसे आपको उसे अपने ब्लॉग के साथ कनेक्ट करना है, कहां से domain खरीदना है, कैसा domain खरीदना चाहिए, क्या नेम हमें domain के लिए यूज करना चाहिए, डॉट इन लेना चाहिए, डॉट कॉम या कोई और लेना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक चीज बताता हूं। आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई क्या नाम खरीदना जरूरी है, क्या नाम के बिना हम पैसे नहीं कमा पाएंगे? तो मैं आपको इस चीज का एक एग्जैक्ट उत्तर दे देता हूं कि देखिए दोस्तों, ब्लॉगर पे क्या होता है, हमें डॉट ब्लॉगस्पॉट domain मिलता है। अगर आप अपना खुद का एक नेम खरीदते हो, क्योंकि आपको क्या करना है, ब्लॉगिंग में मेहनत कर रहे हो, ब्लॉगिंग से पैसा कमाना है, अगर आप छोटा सा इन्वेस्ट कर देते हो, छोटा सा कितना, फॉर एग्जाम्पल आप एक domain, सस्ते से सस्ता domain 104 या 105 रुपए, ज़्यादा से ज़्यादा 200 रुपए के अंडर आ जाता है, या हम ये भी लगा लें 250 रुपए के अंडर आ जाता है। 250 रुपए लगा के एक साल के लिए आप बहुत कुछ सीख जाओगे, ब्लॉग बनाना सीख जाओगे, और उस 250 रुपए को लगाकर क्या पता 4-5 महीने में आप सौ डॉलर कमा लो। जो चीज़ आप बिना domain के सपोज करो आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा, लेकिन वो domain लेने से आपका असर थोड़ा सा आसान हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ domain नेम लेना ब्लॉगर के लिए क्यों जरूरी होता है। पहली चीज़, जब आप domain नेम ले लेते हो उससे आपका जो ब्लॉग है वो प्रोफेशनल लगता है, क्योंकि जो हम domain नेम ले लेते हैं उससे हमारे ब्लॉग का नाम ऊपर दिखता है, एक प्रोफेशनलिटी लगती है। दूसरी चीज, एडसेंस अप्रूवल में हेल्प होती है। अगर domain लेते हो एडसेंस अप्रूवल थोड़ा सा जल्दी मिल जाता है। तीसरी चीज, अगर domain हम ले लेते हैं तो हमारा ब्लॉग रैंक जल्दी करता है, तो इसीलिए हमें domain नेम लेना चाहिए। और जब हम कुछ लाइफ में कर रहे हैं तो ढाई सौ रुपये लगा के क्या हमारा फर्क पड़ता है, ढाई सौ रुपये में एक साल के लिए मिल रहा है, और उस ढाई सौ रुपये को लगाकर हम लाखों रुपए भी कमा सकते हैं अगर तरीके से काम करें, तो लेने में क्या बुराई है। ठीक है, अब आप समझ चुके हो domain नेम हमें ब्लॉगर के लिए क्यों लेना चाहिए। अब बात आती है domain नेम लेना कौन सा है, कहां से लेना है, कैसे लेना है, वो मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूं।
दोस्तों वैसे तो domain नेम लेने के लिए बहुत सारी वेबसाइट्स आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगी, लेकिन मैं जो सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ वो करता हूँ godaddy और होस्टिंगर। godaddy बहुत ही अच्छी, अगर आपको domain लेना है मैं आपको डिस्काउंट कूपन भी प्रोवाइड करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे यहाँ पे कुछ बात करना चाहूँगा कि domain नेम लेना कौन सा अच्छा रहता है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं domain एक लेना चाहता हूँ फिटनेस कीड़ा, जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली video में बताया जिस नेम से हमने अपना ब्लॉग बनाया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अवेलेबल है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक बार यहाँ पर आते हैं होस्टिंगर पे या domain के सेक्शन में आते हैं, domain नेम सर्च पे जाते हैं। तो यहाँ पे जब हम सर्च करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे बहुत सारे domain के एक्सटेंशन मिलेंगे। अब domain एक्सटेंशन क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे है होस्टिंगर डॉट इन, तो डॉट इन इसका क्या हुआ एक्सटेंशन। ऐसे ही डॉट कॉम होता है, वो क्या होता है एक्सटेंशन। तो आप यहाँ पे देखोगे जिन लोगों का बजट बिल्कुल भी नहीं है वो यहाँ पे देखो उन्हें पिचहत्तर रुपए में domain मिल रहा है, ठीक है। होस्टिंगर पे जीएसटी लग के सौ डेढ़ सौ रुपए का, सौ एक सौ दस का पड़ जाएगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना लेने से पहले, इस बार तो पिचहत्तर में पड़ जाएगा, लेकिन अगली साल छब्बीस सौ रुपये में रिन्यू होगा। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना, क्योंकि अगर देखो आप पैसा कमाने लग गए एक साल में तब तो छब्बीस सौ रुपये आपके लिए कुछ नहीं है, लेकिन अगर बाय चांस नहीं हुआ, सीखने में ही टाइम निकल गया, तो अगले साल आपको इस domain को छोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे बहुत सारे एक्सटेंशन मिल जाते हैं, बहुत बहुत ही एक्सटेंशन है यहाँ पे, आपको जो पसंद आए आप ले सकते हो। लेकिन बात आती है कि राहुल भाई क्या सजेस्ट करेंगे, ठीक है, सस्ते के चक्कर में इस बार तो ले लिया, अगली बार तो महंगा पड़ेगा ना। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा डॉट इन और डॉट कॉम। अगर ब्लॉगिंग करनी है तो इस चीज पे फोकस करो, या तो डॉट इन पे जाओ या डॉट कॉम पे जाओ। तो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ godaddy से डॉट इन ले रहा हूँ, आपको भी सजेस्ट करूंगा godaddy से लो, कोई एफिलिएट नहीं कर रहा हूँ, कोई लिंक नहीं दूंगा इसका, डायरेक्टली ले सकते हो या तो डॉट इन या डॉट कॉम। तो जैसे ही हम सर्च करते हैं यहाँ पे मेक it your yours पे क्लिक करना है। जैसे ही हम ये करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यू टू कार्ट का ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक कर देना। मोबाइल पे थोड़ा सा डिफरेंट खुलेगा, ज़्यादा नहीं, बाकी सेम होता है। यहाँ पे इसको हटा देना है, नो thanks पे ही रहने देना है, कंटिन्यू कार्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो, अगर आप इसे दो साल का लेते हो तो ये आपको पड़ेगा आठ सौ अड़तालीस रुपये का, ठीक है। लेकिन हम क्या करते हैं, मैं फिलहाल इसे वन ईयर का कर रहा हूँ और वन ईयर का करने के बाद हम यहाँ करेंगे हैव अ प्रोमो कोड पे क्लिक। अब यहाँ पे मैं आपको देता हूँ प्रोमो कोड, ये है डॉट इन के लिए। तो यहाँ से ये जो प्रोमो कोड है इसको कॉपी कर लें, आप नोट कर सकते हो इसे, मैं अभी भी स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ आपको, इसको नोट कर लें और यहाँ पेस्ट कर दें। अप्लाई पे क्लिक करोगे, अप्लाई पे क्लिक करते ही अब ये वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का हो गया, तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल गया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे I am ready to ready to pay पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ सेकंड्स लेगा है, आपको वेट करना है। यहाँ पे जो हमने नई ईमेल आईडी बनाई थी उसी से हम कंटिन्यू विद गूगल कर लेंगे, ठीक है। हम यहाँ पे अलग से कुछ फॉर्म नहीं भरेंगे, डायरेक्टली ऐसे ही कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इसे सेलेक्ट कर लिया और जैसे ही सेलेक्ट करते हैं कुछ ही सेकंड्स में हमारा godaddy के ऊपर फ्री में अकाउंट बन जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्म खुलेगा, आपको इसे भरना है। कुछ चीज़ें इसने अपने आप से उठा ली। यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर डाल देना है। फ़ोन नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने एड्रेस डाल दिया और पोस्टल कोड डाल देना है, स्टेट डाल देनी है, सिटी डाल देनी है, बाकी ऑर्गेनाइजेशन और GSTIN में कुछ नहीं डालना, ठीक है। इसके बाद सेव पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करते हैं तो गाइज यहाँ पे आपके पास पेमेंट मेथड का ऑप्शन खुल जाएगा। आपको क्या करना है, या तो क्रेडिट कार्ड से, नेट बैंकिंग या जो भी चीज़ आपके पास है, डेबिट कार्ड, यूपीआई, आपको यहाँ से पेमेंट कर देनी है। पेमेंट करने के बाद नेक्स्ट प्रोसेस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज पेमेंट होते ही आपके सामने इस तरीके से आपकी जो पेमेंट की रिसिप्ट है वो ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे जैसे ही हम godaddy पे वापस जाते हैं तो यहाँ पे साइन इन का जो ऑप्शन मिलेगा उसकी जगह अब आपका अकाउंट आ चुका होगा। माई प्रोडक्ट्स पे जाना है और माई प्रोडक्ट्स पे जाने के बाद यहाँ पे जो आपका domain है वो कुछ ही सेकंड्स में या कुछ मिनट में आपको यहाँ पे आपका domain दिखने लग जाएगा। तो आपको थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि अभी पेमेंट हुई है, godaddy वाले कंफर्म करते हैं पेमेंट को, उसके बाद आपका यहाँ पे domain यहाँ पे आने लग जाएगा। तो गाइस जैसे ही मैंने एक मिनट के बाद रिफ्रेश किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं domain हमारा अब आ चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट स्टेप क्या है।
तो गाइज अब हमारे पास domain नेम भी आ गया है, लेकिन अब प्रॉब्लम आ रही है भाई इसको लगाना कैसे है ब्लॉगर से, ये भी बता दो। तो वो भी आपका भाई बता देता है, बहुत ही आसान है, बड़े प्यार से आप कर लोगे, बहुत आसानी से कर लोगे। तो चलिए बता देता हूँ।
तो गाइस domain कनेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, हम godaddy के पेज पर हैं। हम क्या करेंगे, जो हमारा ये नाम है domain, इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद ब्लॉगर पे आएंगे, यहाँ पे आपको सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स पे आने के बाद बड़े ध्यान से देखना, बहुत ही आसान सेटिंग है, कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा custom domain का, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे custom domain पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना नेम डाल देना है, ठीक है। सेव पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे अभी ये दिखा रहा है कि ये हमने गलत डाला है। क्यों डाला है? क्योंकि हमने आगे इसके अभी www नहीं लगाया। तो www लगा दो, सेव पे क्लिक कर दो। जैसे ही हम सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें कुछ कोड मिलेगा, आपको ध्यान से देखना है, दो कोड मिलेंगे। सबसे पहला कोड है कि यहाँ पे जो www है इसको कॉपी कर लिया, यहाँ पे अपने godaddy के अकाउंट पे आए, मैनेज my domain पे गए। ध्यान से देखना, कुछ भी नहीं है, बहुत आसान है और स्किप मत करना इस टाइम पे आकर, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी आपको। तो यहाँ पे आ गए, इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन आएगा मैनेज domain का, यहाँ पे क्लिक करना है मैनेज domain पे और थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। वेट करने के बाद आपको नीचे आना है थोड़ा सा और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा मैनेज डीएनएस, इस पे क्लिक कर देना है। छोटे छोटे स्टेप्स हैं बस। अब यहाँ पे हमारा फाइनल पेज आ गया। अब यहाँ पे क्या करना है, ऐड के बटन पे क्लिक करना है, टाइप को चूज करना है सी नेम, पहला जो हमने डब्ल्यू डब्ल्यू कॉपी किया है उसको यहाँ पे डालना है। दोबारा वहां जाएंगे, इसके आगे का जो है ये G H S dot Google dot com यहाँ तक, ब्रैकेट नहीं लेनी है आगे की, और इसको बड़े प्यार से यहाँ पे पेस्ट कर देना है और ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, बहुत सारे लोगों को आएगी। इसका रीजन क्या है, यहाँ पे देखिए पहले से एक डब्ल्यू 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 पड़ा है, आपको इसको डिलीट कर देना है। यहाँ से पहले से डिलीट करो अगर पहले से ऐसा पड़ा हो, because मेरे साथ आई है प्रॉब्लम तो ज़्यादातर सभी लोगों के साथ आएगी। और उसके बाद हमें क्या करना है, एक बार पेज को रिफ्रेश कर देना है डिलीट करने के बाद, ठीक है। अब वो वहां से डिलीट हो गया डब्ल्यू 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 वाला पहला। अब दोबारा से सेम स्टेप करना है। यहाँ पे क्या था हमारा, वही जी एच एस वाला, यहाँ पे डब्ल्यू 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 और यहाँ पे सी नेम, और इसको नहीं छेड़ना, ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे हमारा पहला काम हो चुका। अब क्या करना है, दोबारा से ऐड पे क्लिक करेंगे, अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड पे जाएंगे। यहाँ पे जो दूसरा नेम के आगे है ये ओ से लेकर आपका अलग हो सकता है, मेरा अलग होगा, इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद सेम या नेम के अंदर पेस्ट करना है, इसको सी नेम ले लेना है। दोबारा जाएंगे, अब जो इसकी डेस्टिनेशन होगी इसको यहाँ से पूरा कॉपी कर लेना है ब्रैकेट से पहले कॉम तक।
इसको कॉपी करना है, यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है और ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखना सक्सेस हो जाएगा। इसके बाद इसको रिफ्रेश कर दें एक बार, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अपने ब्लॉगर पे जाएंगे और यहाँ पे सेव करेंगे। अभी शायद ये एकदम से सेव ना हो, मेरा हो चुका है देखो एक बार में, तो हमारा जो domain है वो कनेक्ट हो गया। अब आपको इंपॉर्टेंट स्टेप यहाँ पे करना है, वो क्या करना है, redirect domain to W W W fitness Keeda dot in, इसको ऑन कर देना है, यानी रीडायरेक्ट वाले ऑप्शन को यहाँ से ऑन कर दिया। ये हमारा पहला स्टेप हुआ। इसके बाद दूसरा स्टेप का है H T T P S availability. अभी अगर हम अपने ब्लॉग को खोलेंगे, यहाँ पे देखो not secure लिखा आ रहा है, है ना, तो हमें क्या करना है, इसको सिक्योर करना है। तो यहाँ पे एच टी टी पी एस जो अवेलेबिलिटी है इसको ऑन कर देंगे, ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारी ब्लॉग की सेटिंग्स हैं वो सारी हो चुकी हैं, domain कनेक्ट हो चुका है, लेकिन अभी ये ब्लॉग नहीं खुलेगा। आपको कम से कम 15-20 मिनट या ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा लग सकता है इसमें, एक घंटा वेट करना है, उसके बाद आपका जो ब्लॉग है यहाँ पे ओपन हो जाएगा।
तो गाइज थोड़ी देर बाद जब आप चेक करोगे अप्रोक्सीमेटली एक डेढ़ घंटे बाद, तो आप यहाँ पे देखोगे जो हमने custom domain लगाया था वो सक्सेसफुली लग चुका है। अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, अभी इसको स्किप मत करना, ना ही बंद करना, क्योंकि मैं आपको इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूँ जो कि बहुत लोग मिस कर देते हैं और बाद में आपको इस चीज़ की वजह से दिक्कत होती है। ये जो सेटिंग है ये आपको तब करनी है जब आप अपने custom domain को ब्लॉगर से कनेक्ट करते हो, तो ये सेटिंग जरूर करनी है। पहले मैं बताता हूँ इसकी वजह से दिक्कत क्या होती है। यहाँ पे जब भी हम अपना नाम बिना डब्ल्यू डब्ल्यू के लिखते हैं, जैसे फिटनेस कीड़ा dot com, W W W कुछ नहीं लगाया और एंटर कर दिया, तो क्या होता है godaddy का ये वाला पेज खुल जाता है। ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, इससे एस ई ओ पे भी फर्क पड़ता है। तो इसे ठीक कैसे करना है, अपने godaddy में लॉगिन कर लेना है, डैशबोर्ड पे आ जाना है, यहाँ पे आपको domain का सेक्शन मिलेगा, आपका domain यहाँ पे दिख रहा होगा, आपको मैनेज डीएनएस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है इस पेज पर और आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा फॉरवर्डिंग का। यहाँ पे आपको क्या करना है, ऐड फॉरवर्डिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे फिटनेस कीड़ा डॉट इन जैसे एच टी टी पी लिखा आ रहा है, आपको यहाँ पे एच टी टी पी एस करना है। और यहाँ पे क्या करना है, जो भी आपके domain का नाम है उसको डब्ल्यू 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 करके और यहाँ पे लिख देना है अपने domain का नाम, ठीक है, पूरा नाम डाल देना है इस तरीके से। और यहाँ पे जो सेलेक्ट होगा परमानेंट 301 ही रहने देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करते हैं ये थोड़ा सा टाइम लेगा और यहाँ पे आपकी जो ये वाली सेटिंग है अपडेट हो जाएगी। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो सक्सेस लिखा आ गया है। आपको क्या करना है, एक बार इस पेज को रिफ्रेश कर देना है, ठीक है। रिफ्रेश करते हैं, कई बार क्या होता है 48 आवर्स लेता है इस चीज़ की सेटिंग में, लेकिन हम एक बार चेक करके देख लेते हैं क्या ये वर्क कर रहा है। तो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ, अभी ये वर्क नहीं कर रहा है। तो ये क्या होगा, 48 आवर्स में ऑटोमेटिकली जब भी आप अपना यहाँ पे वेबसाइट खोलोगे बिना www के तो ये ऑटोमेटिकली उसको www पे ट्रांसफ़र कर देगा, ये वाला पेज नहीं आएगा। यहाँ पे 48 आवर्स लगते हैं इस चीज़ में। तो गाइस फाइनली हमने सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा domain name कनेक्ट हो चुका है। इस video में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करना, आपका डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। और अगर आपको ये ब्लॉगिंग का कोर्स देखने में मज़ा आ रहा है तो क्लिक कर दिया करो लाइक के बटन पे, दोस्तों के साथ भी SHARE कर दिया करो ताकि भाई का भी कुछ भला हो जाए, इतनी मेहनत कर रहा है भाई आपके लिए। तो चलो ये तो हुई बात, मर्जी आपकी, करो ना करो वो आपके ऊपर है, मैं आपको फोर्स नहीं करूंगा क्योंकि मैं अपनी वीडियोस में बोलता भी नहीं हूँ लाइक सब्सक्राइब करो, आपके ऊपर है सब कुछ। आपको भाई का अगर कंटेंट अच्छा लग रहा है तो लाइक करो, SHARE करो, नहीं लग रहा तो कोई बात नहीं, आप नॉलेज को एंजॉय करो। तो गाइस ब्लॉगिंग में आए हो, मेहनत करते रहना, जैसा कि हर video में बोलता हूँ, कोई भी दिक्कत आए उसकी वजह से ब्लॉगिंग मत छोड़ना। ये सोच लेना कोई छोटा सा यूट्यूबर है Rahul Upmanyu के नाम से, उससे हम पूछेंगे तो वो बता देगा, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आप अपने ब्लॉगिंग के करियर में आगे बढ़ जाओगे। आगे बढ़ोगे तो फिर पैसा भी कमाओगे, पैसा कमाओगे तो मजा भी आएगा, और मजा आएगा तो मेहनत करनी बस मत छोड़ना, सब कुछ मिल जाएगा। मिलता हूं आपसे अगली video में, तब तक के लिए ध्यान रखना और मेहनत करते रहना। Bye bye.